दोस्तों हमारा जो ओपन वेदर एप्लीकेशन है ड्रूपल में बनाने का, मैं एक बार फिर से उसका डेमो आप लोगों को दिखा देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे जैसे मैंने इंदौर किया और यहाँ इंटरफेस किया तो आप देख रहे हो ये इंदौर का टेम्परेचर की डिटेल आ रही। मैं अभी यहाँ कोई और सिटी लिखता हूँ, लाइक मैंने भोपाल लिखा और यहाँ पे मैंने इंटर किया तो ये भोपाल की पूरी डिटेल आ गई है, राइट। अगर मैं यहाँ जैसे न्यूयॉर्क लिखता हूँ या लंदन लिखता हूँ, जैसे मैंने यहाँ न्यूयॉर्क लिखा तो न्यूयॉर्क का जो डिटेल है वो यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है, ये न्यूयॉर्क की यहाँ पे डिटेल आ गई। तो इस एप्लीकेशन को ड्रूपल में बनाने के लिए हम लोग कस्टम मॉड्यूल के थ्रू इसको हम लोग ड्रूपल में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं मैंने सर्वर ऑन कर रखा है, मैं जाता हूँ डॉक्यूमेंट के अंदर, साइट्स फोल्डर के अंदर जाता हूँ, साइट्स फोल्डर के अंदर मैं जाता हूँ माय ब्लॉग के अंदर, और यहाँ पर मैं अपना सर्वर जो है वो ऑन कर लेता हूँ, है ना। मैं यहाँ पे अपना दी देव सर्वर ऑन कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे गया और यहाँ पे मैंने लिखा दी देव स्टार्ट। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसके लिए Custom Module बनाएंगे और Custom Module बनाने के साथ साथ हम लोग एक कॉन्फ़िगरेशन फॉर्म भी बनाएंगे, क्योंकि हम लोगों को ये जो की यूज हो रही है openweathermap की, वो की यहाँ पे यूज करनी है। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं वेब में जाता हूँ, वेब के अंदर मैं मॉड्यूल्स में जाता हूँ, मॉड्यूल्स के अंदर मैं कस्टम में जाता हूँ और कस्टम में मैं यहाँ पर एक और फोल्डर बनाता हूँ। यहाँ पर मैंने न्यू फोल्डर बना दिया, ठीक है, हाँ। और इस एप्लीकेशन को मैं नाम देता हूँ, इस प्रोजेक्ट को मैं नाम देता हूँ weather app. तो ये मैंने यहाँ नाम दे दिया, है ना। अब इसके अंदर मुझे क्या करना है, इसको मैं विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन कर लेता हूँ पूरे फोल्डर को। तो मैंने ओपन फोल्डर किया और ओपन फोल्डर में मैं साइट्स में गया, यहाँ पर ये माई ब्लॉग नाम का जो प्रोजेक्ट है उसके अंदर गया, वेव के अंदर गया, मॉड्यूल्स के अंदर गया, कस्टम के अंदर गया और यहाँ पे ओपन weather app को मैंने ओपन कर लिया। ठीक है, अब इसके अंदर मुझे क्या करना है, इस प्रोजेक्ट के अंदर मेरे को यहाँ पे आ, जो फाइल है वो बनानी। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इन्फो फाइल बनाता हूँ। तो इन्फो फाइल बनाने के लिए क्या होता है, मॉड्यूल का नेम, जिस नाम से फोल्डर बनाया होता है आपने, तो वो नाम यहाँ पे लिखना होगा। तो मैंने जिस नाम से फोल्डर बनाया underscore A P P dot info dot Y M L, ये मैंने फोल्डर बना दिया। ठीक है, तो मैं सबसे पहले मेरा जो मॉड्यूल है उसकी मैं सबसे पहले इन्फो फाइल बना देता हूँ। तो इन्फो फाइल में जो पहला पैरामीटर होता है वो होता है नेम। तो मैंने यहाँ पर रखा नेम और नेम के बाद मैं डबल कोट के अंदर नेम दे देता हूँ। तो मैंने नेम दे दिया weather एप्लीकेशन, ठीक है, ये नेम दे दिया मैंने। उसके बाद में जो सेकेंड होता है वो होता है टाइप, तो मेरे को टाइप देना है। तो टाइप में मैं अगर मॉड्यूल बनाऊंगा तो मॉड्यूल लिखूंगा, थीम बनाऊंगा तो थीम लिखूंगा, और अभी हम लोग मॉड्यूल बनाने जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, मॉड्यूल आएगा। मैं इसको थोड़ा जूम पे कर देता हूँ, यहाँ पे जूम कैसे होगा, कंट्रोल प्लस, ठीक है। तो ये हो गया मॉड्यूल। अब मॉड्यूल के बाद में मुझे को तीसरा जो पैरामीटर है वो मुझे लिखना होता है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन, तो मैं लिख देता हूँ डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन, ये डिस्क्रिप्शन हो गया। और डिस्क्रिप्शन में मैं सेम जो नाम मैंने लिखा था वही यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वेदर एप्लीकेशन, सिंपल, ये डिस्क्रिप्शन के लिए हो गया है ना। अब एक और पैरामीटर आता है जिसमें लिखना होता है हमको core underscore version underscore requirement. यहाँ पे जो भी Drupal 8, Drupal 9, 10 जो भी हम यूज कर रहे हैं वो हमको लिखना होता है। तो यहाँ पे मैंने रिक्वायरमेंट, यहाँ पर ई आएगा, ठीक है, रिक्वायरमेंट। और यहाँ पे मुझे लिखना होता है जो भी है, लाइक अगर 8 है तो 8 लिखना है, 9 है तो 9 लिखना है, और जो भी वर्जन हम लोग यूज करेंगे वो लिखना है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे 8 और 9, तो मैं यहाँ जाता हूँ, यहाँ पर मैं 8 और 9 लिख लेता हूँ, ठीक है। ये 8 और 9 हो गया मेरा Drupal 8 और Drupal 9 के लिए, ठीक है। फिर एक, एक पैरामीटर और आता है जिसमें बोला जाता है कि पैकेज में क्या आएगा, तो मैं पैकेज लिख देता हूँ, और पैकेज में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कस्टम, पैकेज में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कस्टम। तो ये इन्फो फाइल रेडी हो गई है मेरी, राइट। अभी इन्फो फाइल रेडी हो गई। अब अगर मैं एडमिन से लॉग इन करता हूँ और एक्सटेंड वाला पेज ओपन करता हूँ तो मुझे ये सारी डिटेल यहाँ पे दिखाई देगी। लेकिन हम लोगों को यहाँ पे जो कम्युनिकेशन करना है वो ओपन वेदर एप्लीकेशन से कम्युनिकेट करना है। तो ओपन वेदर के लिए हम लोगों ने की रजिस्टर की थी ओपन वेदर के सर्वर पे, तो वो की की जरूरत हमको यहाँ पे लगेगी क्योंकि हम लोगों को वर्ल्ड का टेम्परेचर फाइंड करना है। तो वो कोई ना कोई कंपनी होगी जो हमको ये प्रोवाइड करेगी, तो वो है ओपन वेदर, राइट। तो अभी की को सेव करने के लिए हम लोगों को एक कॉन्फ़िगरेशन फॉर्म यहाँ पे बनाना पड़ेगा। यहाँ पे हमको पता चलेगा कि कॉन्फ़िगरेशन फॉर्म का क्या यूज होता है। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे हम लोगों को जो फोल्डर है मेरा, राइट, जो फोल्डर है मेरा, उस फोल्डर में मुझे जाना होगा और एक आ, ये जो फोल्डर है मेरा, इस फोल्डर में जाके मुझे फॉर्म बनाना पड़ेगा।
राइट। पहले तो मुझे एक एसआरसी फोल्डर बनाना होगा, तो इस फोल्डर के अंदर मैं बना लेता हूँ एक एसआरसी फोल्डर। तो मैंने यहाँ पे एक एसआरसी फोल्डर बना दिया, ये एक एसआरसी फोल्डर हो गया। एसआरसी फोल्डर के अंदर मुझे एक और फोल्डर बनाना पड़ेगा जिसको हम बोलेंगे यहाँ पे फॉर्म फोल्डर। यहाँ पर एसआरसी फोल्डर होगा और यहाँ पर एक होगा यहाँ पे फॉर्म फोल्डर होगा। फॉर्म फोल्डर के बाद में यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, एसआरसी के अंदर जाना होगा, फॉर्म फोल्डर के अंदर जाना होगा और मुझे एक फाइल यहाँ पे बनानी पड़ेगी। और वो जो फाइल है, लाइक जैसे मैं आ, यहाँ पे एक पीएचपी फाइल मुझे बनानी पड़ेगी। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक पीएचपी फाइल बना लेता हूँ। एसआरसी के अंदर जाऊंगा मैं, फॉर्म के अंदर जाऊंगा और यहाँ पे मैं एक फाइल बना लेता हूँ और इस फाइल को मैं नाम दे देता हूँ, लाइक मैं फाइल को नाम दे देता हूँ यहाँ पे कि मैंने फाइल को नाम दे दिया कि ये हो गया weather underscore A P P underscore form dot P H P, क्योंकि ये पीएचपी फाइल होगी, ठीक है। अभी ये फॉर्म बन गया, पीएचपी फाइल बन गई है। अभी मुझे करना क्या है, यहाँ पे मुझे ये करना है कि इस पीएचपी फाइल में मुझे आ, सबसे पहले तो मुझे इस पीएचपी फाइल में फॉर्म बनाना है, और वो फॉर्म कौन सा बनाना है, वो फॉर्म मुझे कॉन्फ़िग फाइल फॉर्म बनाना है। तो कॉन्फ़िग फाइल बनाने की शुरुआत में कर देता हूँ। तो मुझे सबसे पहले यहाँ पे पीएचपी स्टार्ट करना है, तो ये मैंने पीएचपी लिखा यहाँ पे, ठीक है। अभी हुक अपडेट नहीं चाहिए मेरे को यहाँ पे, तो इस पीएचपी के बाद मुझे यहाँ पे नेम स्पेस लेना पड़ेगा। तो मैं लिख देता हूँ नेम स्पेस। नेम स्पेस के अंदर मुझे लिखना पड़ेगा ड्रुपल, और ड्रुपल के बाद में यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा मेरा मॉड्यूल का नाम। तो मॉड्यूल का जो नेम है मेरा वो है वेदर अंडरस्कोर ऐप, ये मॉड्यूल नेम हो गया मेरा। मॉड्यूल नेम होने के बाद में मुझे लिखना पड़ेगा फॉर्म, क्योंकि मैंने एक फॉर्म फोल्डर बनाया, सिंपल। ये नेम स्पेस हो गया मेरा, आ, ये फॉर्म, ये हो गया फॉर्म, ठीक है। ये नेम स्पेस हो गया मेरा। नेम स्पेस हो जाने के बाद में मुझे यहाँ पर यूज स्टेटमेंट यूज करने पड़ेंगे। यहाँ पे आपने लिखा ड्रुपल, यहाँ पे आपने लिखा मॉड्यूल का नाम, तो डब्ल्यू ई ए होता है, W E A T H E R underscore A P P, ये नाम गलत हो गया था तो मैंने सही किया, ठीक है। उसके बाद में दूसरा काम होता है, उसमें हमको यूज स्टेटमेंट यूज करना है। तो मैंने लिखा यूज, यूज के बाद में लिखूंगा मैं ड्रुपल, ड्रुपल के बाद में मैं लिखूंगा कोर, और कोर के बाद में मैं लिखूंगा फॉर्म, और फॉर्म के बाद में मैं लिखूंगा यहाँ पर कॉन्फ़िग फॉर्म, राइट, क्योंकि मुझे कॉन्फ़िग फॉर्म चाहिए, है ना। तो मैं लिखूंगा यहाँ कॉन्फ़िग फॉर्म बेस, तो मैंने कॉन्फ़िग फॉर्म बेस, ये लिख लिया, ठीक है। कॉन्फ़िग फॉर्म बेस हो गया। उसी तरीके से दूसरा यूज स्टेटमेंट लिखना है मुझे, तो मुझे सिंपल लिखना पड़ेगा ड्रूपल। यहाँ पे मैंने सेमी कॉलम नहीं लगाया, उसकी एरर है, ये सेमी कॉलम हो गया। ये ड्रूपल कोर फॉर्म तक तो सेम रहेगा, तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और ड्रूपल कोर फॉर्म तक मैंने सेम लगा दिया। यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा फॉर्म स्टेट इंटरफेस, तो फॉर्म स्टेट इंटरफेस, ये इंटरफेस इंक्लूड कर लिया और फॉर्म बेस क्लास हम लोगों ने इंक्लूड कर ली, राइट। फिर मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा क्लास, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्लास, डिफाइन कर देता हूँ क्लास। तो मैंने क्लास डिफाइन कर दी। क्लास में मैं यहाँ क्लास का नाम लिख देता हूँ वेदर अंडरस्कोर एपीपी, ये क्लास हो गई मेरी, ठीक है। इस क्लास के बाद मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे डिफाइन करना है क्लास, तो मैंने कीवर्ड लिखा क्लास। क्लास के बाद मुझे यहाँ पे क्लास का नेम लिखना है। तो क्लास का जो नेम होगा वो जो फाइल का नेम होता है वही क्लास का नेम हम लोगों को यहाँ पे रखना है। तो जो फाइल का नेम है वही हम लोग यहाँ पे रख देते हैं। तो मैंने लिखा weather W E A T H E R weather underscore A P P और अंडरस्कोर फॉर्म, तो ये अंडरस्कोर फॉर्म ये क्लास हो गई हमारी। और इस क्लास के बाद में हम लोगों को यहाँ पर एक्सटेंड करना पड़ेगा फॉर्म कॉन्फ़िग बेस। तो मैंने यहाँ पे कॉन्फ़िग बेस यानी कि ये वाली क्लास हमको यहाँ एक्सटेंड करनी पड़ेगी जो कि कॉन्फ़िग बेस होगी। और इस क्लास के बाद हमको क्या करना है, एक फॉर्म बनाना है। तो मैंने क्लास बनाई है ना, ये क्लास बना ली और इसमें मैंने कॉन्फ़िग बेस जो क्लास थी उसको कर लिया, कॉन्फ़िग बेस जो क्लास थी उसको इंक्लूड कर लिया। अभी यहाँ पर मुझे क्या करना है, यहाँ पर मेरे को बनाना है एक फंक्शन बनाना है, और वो जो फंक्शन होगा, फंक्शन बनाना है मेरे को, और फंक्शन मतलब फॉर्म बनाना है। तो फॉर्म बनाने के लिए मेरे को सबसे पहले यहाँ पे जो कॉन्फ़िग फॉर्म बनता है, कॉन्फ़िग फॉर्म के लिए हमको एक प्रोटेक्टेड गेट एडिटेबल नेम करके एक फंक्शन बनाना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा प्रोटेक्टेड, तो ये प्रोटेक्टेड हो गया। प्रोटेक्टेड के बाद में यहाँ पर मैंने लिखा फंक्शन, प्रोटेक्टेड फंक्शन, और यहाँ पे मैंने लिखा गेट, और गेट के बाद में यहाँ पे मैंने लिखा एडिटेबल, एडिटेबल के बाद में यहाँ पे मैं लिखूंगा config names, editable config names, ये फंक्शन यहाँ बन जाएगा मेरा एडिटेबल कॉन्फिग नेम्स, ये एक फंक्शन बनेगा।
जो दूसरा फंक्शन मेरे को बनना है, ये फंक्शन क्या करेगा, ये फंक्शन रिटर्न करेगा। क्या रिटर्न करेगा ये फंक्शन, ये फंक्शन जो रिटर्न करेगा वो यहाँ पर हमको एक आईडी रिटर्न करेगा ये फंक्शन। तो अभी ये फंक्शन को मैं केवल डिक्लेयर करके छोड़ देता हूँ और दूसरा फंक्शन एक और जो डिक्लेयर करना है उसकी कोडिंग हम लिखेंगे। अभी पहले हम लोग डिक्लेरेशन कर देते हैं, लास्ट में हम लोग इन फंक्शन को, फंक्शन की कोडिंग लिखेंगे। तो दूसरा जो फंक्शन मुझे बनाना है आ, वो फंक्शन बनाना है पब्लिक, क्योंकि ये जो फंक्शन था मेरा, ये जो फंक्शन था वो कैसा था यहाँ पर, ये जो फंक्शन था, ये जो फंक्शन था वो यहाँ पे वो प्रोटेक्टेड था, और दूसरा जो फंक्शन हमको बनाना है वो पब्लिक फंक्शन बनाना है। तो मैं पब्लिक फंक्शन यहाँ पे बनाता हूँ। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, पब्लिक फंक्शन डिफाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पब्लिक फंक्शन डिफाइन किया, तो मैंने लिखा पब्लिक, और पब्लिक के बाद में यहाँ पे मैंने लिखा फंक्शन, फंक्शन के बाद में यहाँ पे मैंने लिखा get form ID, get form ID यहाँ हो गया ये फंक्शन, गेट फॉर्म आईडी हो गया। तो मैंने यहाँ लिखा get form ID, get form ID, और गेट फॉर्म आईडी के बाद यहाँ पे मुझे रिटर्न करना है फॉर्म की आईडी, ठीक है। तो ये हो गया मेरा फंक्शन, ये हो गया क्लास, और ये हो गया यहाँ पब्लिक फंक्शन। अभी मुझे फॉर्म बिल्डर, एक फंक्शन और बनाना फॉर्म बिल्डर, तो वो फंक्शन भी मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक फंक्शन और डिफाइन किया जिसको मैं बोलूंगा फॉर्म बिल्डर फंक्शन। तो यहाँ पर मैंने एक फंक्शन और डिफाइन किया, यहाँ पे हम लोग गए और यहाँ हम लोगों ने एक फंक्शन और डिफाइन किया, ये गेट फॉर्म आईडी हो गया। गेट फॉर्म आईडी के बाद में यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा पब्लिक, तो मैंने लिखा पब्लिक, और पब्लिक के बाद में यहाँ पे मैंने लिखा फंक्शन, पब्लिक फंक्शन, और यहाँ पे मैंने लिखा वो V U I L D vuild, V U I L D vuild form, vuild form, ये एक फंक्शन हो गया, vuild form V U I L D और वुल्ड फॉर्म, ये फंक्शन हो गया। वुल्ड फॉर्म के अंदर मेरे को यहाँ पे एक फंक्शन और बनाना है, वुल्ड फॉर्म। वुल्ड फॉर्म के अंदर मेरे को यहाँ लिखना है, मैं लिखूंगा अरे, क्योंकि ये आर्ग्यूमेंट मेरा अरे होगा। तो मैं अरे में जाके डॉलर, अरे में जाके यहाँ पे dollar form, dollar form, dollar form एक चीज लिख दूंगा, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा फॉर्म, यहाँ पे मेरे को लिखना है इंटरफेस स्टेट, ठीक है। ये जो ऑब्जेक्ट होगा वो फॉर्म इंटरफेस का होगा। तो मैं यहाँ कॉपी कर लेता हूँ क्लास का नाम और यहाँ पे चला जाता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉलर फॉर्म अंडरस्कोर स्टेट, ये लिख दिया मैंने फॉर्म अंडरस्कोर स्टेट, ये मेरा बन गया वुल्ड फॉर्म, ठीक है। वुल्ड फॉर्म के बाद में मुझे एक और फंक्शन बनाना पड़ेगा फॉर्म को सबमिट करने वाला। तो मैं फॉर्म को सबमिट करने वाला फंक्शन बनाऊंगा। मैं यहाँ लिख देता हूँ इसको एट द रेट और at the rate inherit doc, ये कमेंट कर देता हूं। और यहाँ पर ये जो फंक्शन बनेगा मेरा, आ, वो भी पब्लिक बनेगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पब्लिक, पब्लिक के बाद में यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फंक्शन, पब्लिक फंक्शन, और यहाँ पर ये जो फंक्शन बनेगा वो बनेगा सबमिट फॉर्म। ये जो फंक्शन है वो सबमिट फॉर्म बनेगा और सबमिट फॉर्म बनेगा और इसके अंदर कुछ पैरामीटर होंगे। तो पैरामीटर क्या हो गए यहाँ पे, अरे होगा, अरे के बाद में यहाँ पे रेफरेंस लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं डॉलर फॉर्म, ये एक रेफरेंस हो गया मेरा। दूसरा लेना पड़ेगा यहाँ पर, दूसरा लेना पड़ेगा फॉर्म स्टेट इंटरफेस, जो कि मैंने फॉर्म स्टेट इंटरफेस लिया है, और यहाँ पे डॉलर फॉर्म अंडरस्कोर स्टेट, ये इंटरफेस यहाँ पे लेना पड़ेगा मेरे को। फॉर्म अंडरस्कोर स्टेट, ये यहाँ पे हमने डॉलर अरे लिया ना, तो डॉलर अरे के बाद में हमको ये अरे हो गया और रेफरेंस हो गया और यहाँ पे डॉलर फॉर्म हो गया, ठीक है। अब ये डॉलर फॉर्म जो है वो सेम यही हमको चाहिएगा, तो हम लोगों ने यहाँ पे जो डॉलर फॉर्म लिया था वो डॉलर फॉर्म यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं, और यहाँ पर ये form state interface, form state interface, form state का ऑब्जेक्ट बन गया। ये बन गए हमारे सारे मैंडेटरी फंक्शन, यानी कि जब हम कॉन्फ़िग फॉर्म बनाएंगे तो कॉन्फ़िग फॉर्म बनाने के लिए हमको गेट एडिटेबल कॉन्फ़िग नेम चाहिए, गेट फॉर्म आईडी चाहिए और फॉर्म बिल्ड करने वाला मेथड चाहिए। तो फॉर्म बिल्डिंग मेथड भी हो गया हमारा, गेट फॉर्म आईडी भी हो गया और सबमिट फॉर्म भी हो गया। अब हम लोगों को क्या करना है, एक एक करके सारे फंक्शन की कोडिंग करनी है। यहाँ पे मुझे लिखना है पीएचपी, ये पीएचपी मैंने लिख दिया, ठीक है। अभी यहाँ पे मेरे को एक एक करके कोडिंग करनी, तो गेट एडिटेबल जो फॉर्म होता है ना, गेट एडिटेबल फॉर्म में मैं क्या, मुझे क्या रिटर्न करना है, एक अरे रिटर्न करना है। तो गेट एडिटेबल फॉर्म में मैं जाऊंगा और यहाँ पे मैं लिख दूंगा रिटर्न, और रिटर्न क्या करना है मेरे को, रिटर्न यहाँ पर मेरे को एक अरे रिटर्न करना है, तो ये रिटर्न अरे में मैं जाऊंगा और रिटर्न अरे में मेरे को यहाँ पर चाहिए आईडी, राइट। तो रिटर्न अरे मेरे को आ, यहाँ पर मैं एक फॉर्म जो, जो मॉड्यूल का नेम यहाँ पर आएगा मेरे मॉड्यूल का नेम, तो मैं मॉड्यूल का नेम लिख देता हूँ, राइट। तो मैंने यहाँ पर लिखा W E A T H E R weather underscore A P P, ये मॉड्यूल का नेम हो गया, डॉट यहाँ पे आएगा फॉर्म नेम, तो फॉर्म नेम भी मैंने सेम रखा है, तो W E A T H E R weather dot A P P, right. ये हो जाएगा मेरा, सॉरी वेदर अंडरस्कोर एपीपी, ये मेरा मॉड्यूल का नेम और फॉर्म का नेम, ये हो गया मेरा अरे, राइट। ये अरे हम लोगों ने यहाँ से कर दिया रिटर्न, तो ये अरे को हम लोगों ने यहाँ पे रिटर्न कर दिया। ये अरे जो पैरामीटर में था वो अरे था और अरे यहाँ से जो है वो रिटर्न हो गया मेरा, ठीक है।
अभी यहाँ पे कुछ कोडिंग स्टैंडर्ड का एरर दे रहा है कि expected ten space but twelve found, यहाँ पे टेन चाहिए और ट्वेल्व फाउंड ऐसा कुछ एरर में आ रहा है। तो अभी मैं इसको या तो मैं करता हूँ फॉर्मेट डॉक्यूमेंट विथ और पीएचपी इंटेलिसेंस कर देते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से ये रिटर्न हुआ, अरे रिटर्न हो जाने के बाद में यहाँ पे आ, ठीक है, यहाँ पे ये ये फॉर्म आईडी रिटर्न करनी थी, तो सिंपल मैंने अरे के फॉर्म में यहाँ पे फॉर्म आईडी को रिटर्न कर दिया। अब मुझे क्या चाहिए कि गेट फॉर्म आईडी, तो गेट फॉर्म आईडी तो मुझे डायरेक्ट रिटर्न करना है, तो मैं गेट फॉर्म आईडी यहाँ पे एडिटेबल नहीं है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा सिंपल रिटर्न। तो मैंने यहाँ पे लिखा रिटर्न और यहाँ पे मैंने इसको रिटर्न कर दिया, तो ये गेट फॉर्म आईडी जो है वो यहाँ से रिटर्न हो गया। अब मुझे फॉर्म बनाना है, तो फॉर्म बनाने के लिए सबसे पहले तो मेरे को एक लाइन यहाँ पे ये लिखनी पड़ेगी कि फॉर्म के अंदर जो डेटा आ रहा है ना वो फील होके आए। तो फॉर्म के अंदर जो डेटा डेटा को फॉर्म के अंदर डेटा को फील होके लाना है, तो उसके लिए मुझे एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा और वो इसके अंदर का जो कोड है वो कुछ इस तरीके से होगा। मैं बता देता हूँ, मैंने कॉपी करके रखा है, मैं यहाँ पे इस कोड को लिख देता हूँ ऑलरेडी, राइट। तो यहाँ पे हमको क्या करना है कि ये जो फॉर्म की की है ना, इस की से हमको पहले इसको फाइंड कर लेना है। ये मॉड्यूल का नेम हो गया और ये फॉर्म हो गया, ये पूरा फॉर्म कॉन्फ़िग ऑब्जेक्ट में आ गया। कॉन्फ़िग ऑब्जेक्ट में फिर मैंने क्या किया, ये पूरा डेटा कॉन्फ़िग ऑब्जेक्ट में आ गया, ठीक है। ये एक ऑब्जेक्ट बन गया जिसने कि ये कॉन्फ़िगरेशन का पूरा एक ऑब्जेक्ट बन गया। यहाँ पे डॉलर फॉर्म, फॉर्म में हमने की नाम का एक पैरामीटर बनाया, यहाँ पे हम लोगों ने लेवल दिया, लेवल में हम लोग ने की दिया, राइट, क्योंकि हम लोग ओपन वेदर कम्युनिकेशन करेंगे ओपन वेदर वेब से, तो हमको उसकी की लगेगी, तो वो की मैंने यहाँ पे डिफाइन की है और की की जो डिफॉल्ट वैल्यू वो यहाँ पे की है। इससे क्या होगा कि जो फॉर्म दिखेगा वो वैल्यू फील होके दिखेगा, ठीक है। तो ये हो गया और ये फॉर्म पूरा फील होके आ गया। फॉर्म फील हो जाने के बाद में अभी क्या करना है, मुझे सबमिट फॉर्म की कोडिंग करनी है। तो जैसे ये फॉर्म फील्ड मैंने बनाया और ये कॉन्फ़िग ऑब्जेक्ट बनाया और इसको रिटर्न करवाया यहाँ से, उसी तरीके से मेरे को अभी सबमिट फॉर्म में करना है। तो मैं सबमिट फॉर्म में जाता हूँ। सबमिट फॉर्म में मुझे क्या करना है, सबमिट फॉर्म में मुझे लिखना है पेरेंट, स्कोप रेजोल्यूशन लगाना है और यहाँ कॉन्फ़िग जो ऑब्जेक्ट है वो लगाना है। कॉन्फ़िग ऑब्जेक्ट के अंदर मुझे की पास करनी है, जो कि मॉड्यूल है मेरा वो पास करना है। मॉड्यूल का नेम डॉट फॉर्म का नेम, मॉड्यूल का नेम डॉट फॉर्म का नेम, और ये जो है राइट, यहाँ पे सबमिट बटन की कोडिंग है, राइट। तो सबमिट बटन में हमको ये नहीं लिखना है, यहाँ पे हमको लिखना है सबमिट फॉर्म, क्योंकि सबमिट फॉर्म में हम लोग आ गए, राइट। तो पेरेंट और यहाँ पे हमको लिखना है सबमिट फॉर्म, सबमिट फॉर्म, और सबमिट फॉर्म के बाद मुझे यहाँ लिखना है डॉलर फॉर्म कामा, यहाँ पे मुझे लिखना है डॉलर फॉर्म अंडरस्कोर स्टेट, ये लिखना है, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है कि मैंने जो कॉन्फ़िग ऑब्जेक्ट बनाया था, राइट, उसको, उस वैल्यू को क्या करना है, मुझे सेव करना है। तो जो वैल्यू को सेव करना है, तो वैल्यू को सेव करने के लिए मुझे क्या करना होगा, वैल्यू को सेव करने के लिए मेरे को डॉलर दिस, तो मैं यहाँ डॉलर दिस करूंगा, dollar this arrow config, dollar this arrow config, और यहाँ पर मैं सिंगल कोड में जाऊंगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा मॉडल का नेम डॉट की, तो वो दोनों है एक ही है मेरे केस में। यहाँ पे मैं लिखूंगा, फिर मुझे यहाँ पे लिखना है क्योंकि मुझे सेट करना है कॉन्फ़िगरेशन, तो मैं सेट में जाऊंगा और सेट में जाके यहाँ पे मैं एक पैरामीटर पास करूंगा की, और दूसरा पैरामीटर मैं पास करूंगा यहाँ पे डॉलर फॉर्म स्टेट एरो, और यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा गेट वैल्यू, तो मैंने लिखा गेट वैल्यू, गेट वैल्यू, और गेट वैल्यू के बाद में लिखना पड़ेगा की, तो ये गेट वैल्यू की हो गया मेरा, और की के बाद में यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा सेव फंक्शन चलाना पड़ेगा, तो ये सेव फंक्शन हो गया। इसका मतलब ये है कि ये जो वैल्यू है वो सेव हो जाएगी की में जाके। तो ये पूरा कॉन्फ़िग फॉर्म की कोडिंग थी जिसमें कि ये सारी चीजें जो है वो कॉन्फ़िग फॉर्म में के फॉर्मेट में आ गई। अब अब मुझे क्या करना है कि ये हो गया, अब इस मॉड्यूल को मुझे इनेबल करना है, और मॉड्यूल इनेबल करने के बाद में मेरे को अभी यहाँ पे कुछ कोडिंग स्टैंडर्ड के एरर आ रहे हैं, है ना, expected four space but eight found, यहाँ पे हमको चार स्पेस चाहिए, राइट, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे भी हमको चार स्पेस चाहिएंगे, तो फोर स्पेस फोर स्पेस कर दिया मैंने। आ, ये कोडिंग स्टैंडर्ड का कुछ एरर है जो कि पीएचपी और ड्रुपल में कॉन्फ़िग हो रहा है, उस वजह से आ रहा है, लेकिन ठीक है, हमारा मॉड्यूल जो है वो बन चुका है। अभी हम लोग इस मॉड्यूल को क्या करते हैं कि मॉड्यूल को हम लोग इनेबल करते हैं। तो अभी यहाँ पर जब हम एडमिन सेक्शन के एक्सटेंड में जाएंगे तो अभी इसमें कुछ एरर हो सकते हैं मॉड्यूल में, क्योंकि हम लोगों ने इन्फो फाइल तो बनाई है, इन्फो फाइल तो करेक्ट है, और यहाँ पर हमने एसआरसी बनाया, फॉर्म बनाया, फॉर्म की क्लास बना दी, ये भी करेक्ट है। अभी हम लोग एक्सटेंड में जाके इस मॉड्यूल को इनेबल करके देखते हैं। अभी हमको क्या करना पड़ेगा, एक राउटिंग भी बनानी पड़ेगी, और राउटिंग इसलिए बनानी पड़ेगी क्योंकि ये जो मॉड्यूल है हमको ये राउटिंग बना के हम लोग जो एडमिन कॉन्फ़िग का सेक्शन है उसमें हमको इसको लिंक करना पड़ेगा फॉर्म को। तो एडमिन कॉन्फ़िग वाला जो सेक्शन है उसमें हमको कनेक्ट करने के लिए एक राउटिंग फाइल भी बनानी पड़ेगी। तो वो नेक्स्ट सेशन में हम लोग कॉन्फ़िग फाइल बनाएंगे। फिलहाल हमारे मॉड्यूल की इन्फो फाइल बन गई है और कॉन्फ़िग फॉर्म बन गया है। अब जो कॉन्फ़िग फाइल में हमारी जो की है वो हम लोग रजिस्टर्ड करेंगे। तो ये आप देखोगे, ये मैं यहाँ पे आ गया हूँ। यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने वेदर जो मेरा प्रोजेक्ट था उसको लिखा, यहाँ पे वेदर एप्लीकेशन ये आ गया है और इसको मैंने यहाँ इनेबल किया। अगर कोई एरर होगी तो एरर आएगी और अगर एरर नहीं आई तो ये मॉड्यूल सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। तो कुछ एरर होगी तो वो हमको समझ में आएगी अगर हमने कुछ एरर की होगी, क्योंकि हम लोगों ने ये तीन मेथड बनाए, एक गेट एडिटेबल कॉन्फ़िग नेम्स करके एक बनाया है, दूसरा हमने बनाया गेट फॉर्म आईडी बनाया। हम लोग एक और काम कर सकते हैं कि रिसेंट लॉग मैसेज को ओपन करके रख सकते हैं, अगर कोई एरर आती है तो हमको रिसेंट लॉग मैसेज में यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा। फिर उस हमने क्या किया, यहाँ पे गेट कॉन्फ़िग फॉर्म आईडी लगाया और यहाँ पे फॉर्म स्टेट इंटरफेस, एरर आनी नहीं चाहिए 99% तो। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो मॉड्यूल है वो इनेबल हो गया मेरा। ठीक है, ये मॉड्यूल इनेबल हो गया, लेकिन अभी हमको क्या करना है, जो हमारा नेक्स्ट टास्क है वो ये है कि जो कॉन्फ़िगरेशन के डेवलपमेंट में जो ऑप्शन आते हैं, यहाँ पे हमको एक ऑप्शन ऐड करना है वेदर की करके, और उस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये जो फॉर्म हमने बनाया वो फॉर्म ओपन होना चाहिए और उस फॉर्म में हम लोग की को अपडेट करेंगे। तो ये हमारा नेक्स्ट ऑब्जेक्ट होगा कि हम लोग किस तरीके से इस फॉर्म को कनेक्ट करेंगे यहाँ पे, मतलब कॉन्फ़िग के अंदर, एडमिन कॉन्फ़िग के अंदर इस फॉर्म को किस तरीके से हम लोग कनेक्ट करेंगे।